हिंदी कॉमिक्स लाल धाटी का प्रेट ये वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगी है ऐसी वीडियो देखने के लिए वीडियो लाइक और सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़े रहे किसी गाव में एक गरीब परिवार रहता था परिवार के मालकिन सीता देवी की दो बेटियां थी एक कुत भी लेकिन वो छोटा था दोनों बेटियां जवान थी इसलिए सीता देवी उनके विवाह के लिए चिंता में गुलती रहती थी एक दिन उनके घर एक साधू ठहरा देवी तुम्हारे पास रोजी का साधन नहीं है क्या नहीं स्वामी जी फिर परिवार की जीविका का निर्वाह कैसे होता है मेरी दोनों लड़कियां जंगल से लकडी काट लाती है उन्हें बजार में बेच देते हैं उससे जो धन प्राप्त होता है उसी से जीविका चलाते हैं ओ सयानी लड़कियां जंगल जाती है क्या करे स्वामी जी बेबसी है घर में पुत नहीं है वो तो बहुत छोटा है नो वर्ष का मैं एक बार उसे देखना चाहता हूं क्यूं नहीं एक युवती तुरंद अपने छोटे भाय को बुला लाए यही है स्वामी जी साधु ने उसके हाथ की रेखाएं देखने के बाद कहा राज योग है इसके हाथ में एक दिन ये तुम्हारा नाम रोशन करेगा सुबल साधु आशिरवाद देकर चला गया तब बेटी कमला जंगल से लकड़ी काट लाओ फिर बेचकर घर का सामान लाना आज तो आटा भी नहीं है कमला जंगल की ओर चल दी आज खूब सारी लकड़ीया काट कर ले जाऊंगी ताकि दो चार दिन का काम चल सके कुछ का दम आगे चलने के बाद अरे इस रास्ते पर तो मैं अकसर आती हूँ ये सूखा पेर कहां से आ गया इसकी लकड़ीया भी अच्छी है बजार में जाते ही बिक जायेगी दूसरे ही क्षन कमला ने जैसे ही कुलहारी को चलाया वैसे ही उसका शरीर कामपा उसे लगा जैसे वह हवा में उन रही हो भय एवम आतंत ने उसे चीखने भी ना दिया वास्तविक में वह पेर नहीं था बलकि एक खतरनाक दैत्य था वह विशाल पंची कमला को लेकर एक म महल में खिलकी से प्रवेश कर गया पंची की प्रवेश करते ही महल पानी में समाता चला गया उधर आज कमला ने बड़ी देर कर दी अभी तक नहीं आई दीदी इतनी देर कभी नहीं करती थी सीता देवी परेशान होकर गाव वालों के पास पहुची भाईया मेरी बेटी क कमला जंगल से लोटी नहीं, जंगल में कोई हिंसक जानवर भी नहीं, फिर कहां गई होगी, नदी में, वह तैरना जानती है, सीता बहिं, कमला का कहीं, पता नहीं चल सका, बेचारी सीता देवी, रोपीत कर रह गई, हाई मेरी बेटी, धीरे धीरे दिन, बीटते गई, तब भी कमला का कुछ पता नहीं चला तो, एक दिन बिमला बोली, मा अब मैं, लकडी कातने जा रही हूँ, हम कब तक, फाके करते रहेंगे, हाँ बेटी, लेकिन तू रास्ते में, कभी अचकना नहीं, तुम बेफिक्र रहो मा, विमला ने जंगल से, घेर सी लकडिया काती, और घर को चल दी, आज लकडिया, खूब सारी मिली है, अच्छे पैसे मिल जाएंगे, कुछ दूर चलने के बाद, वो ठिठक गई, कितना प्यारा, हिरन का बच्चा है, क्यूं ना मैं इस से, पकड़ कर, घर ले चलने, विमला ने बच्चा, गोड में उठा लिया, रेशम की तरह, मुलायम है, उसी क्षर्ण, उई मा, और विमला चीक कर, बिहोश हो गई, वो प्रेट उसे, पीत पर लाद कर, आकाश की ओर, उर गया, उसने एक धाटी में, कदम रखा, हाँ, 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 यह मेरा राजे है, यहाँ कोई माना, कदम नहीं रख सकता, मैंने असी लग्यां, कैद कर रखी है, अब मैं यहाँ, एक महल बना कर, मेरी से क्रोंगा निया, होगी हाँ, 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 तभी प्रेट ने हवा में, हाथ उठाया दूसरे क्षन, धाटी के बीच एक, विशाल महल बन कर, तैयार हो गया, और प्रेट उस, महल के मुख्य द्वार में, प्रवेश कर गया, उधर, बिमला अभी तक, नहीं लकडियां है, यही से कहीं, गुम हो गई है, अब क्या होगा, मा, बेचारी रोती पीटती, धर को चल दी, बेचारी, दोनों बेटियां ना जाने, कहां गुम हो गई है, और उसी गम में, सीता देवी चल बसी, बेचारा मदन चंद, अनात हो गया, मा, आज तेरा बेटा, इस कारण तेरी मौत हुई है, मैं उसका पता लगा कर ही रहूंगा, मा का अंतिम संस्कार, करके वल गाउं से, शहर की ओर चल दिया, अब तभी, गाउं में वापस आऊंगा, जब अपनी बहनों का, पता लगा लूंगा, वह राज दर्बार में, पहुँच गया, बाहरी द गाएगा, उसे इनाम में आधी, जागीर दी जाएगी और, राजकुमारी से विवा, किया जाएगा, मुझे ये बीडा, उठाना चाहिए, मैं वैसे भी, अनाथी हूं, भाई साहब आखिर, राजकुमारी किस तरह, गायब हुई है, सवाल अच्छा है तुम्हारा, लेकिन ये बात, महाराज ही, बता सकते हैं, मैं महाराज से, कैसे मिल सकता हूं, क्या तुम, राजकुमारी का पता, लगाने जाओगे, यहाभी बच्चा है, वैसे लड़का साहसी है, ही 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 बड़े बड़े योध्धा तो, बीला नहीं उठा रहे हैं, मदन चंद, राजदर ब बार में, जा पहुचा, महाराज ये कुछ, पूछना चाहता है, क्या पूछना चाहते हो नौजवान, महाराज, राजकुमारी के बारे में, कोई जानकारी नहीं है की, वह कहा है, या उनका अपहरन, किस तरह हुआ, हाँ है, बह लाल घाटी में है, एक दिन वहां का, एक प बहुत, कम उम्र के हो, महाराज जब एरादा, पक का हो, तो, उम्र का कोई महत्वही, नहीं रह जाता है, नवयुबक तुम तो, वाकई होनहार, मालूम पढ़ते हो, महाराज, राजकुमारी का पता, मैं लगाऊंगा, मुझे कुछ समय की, मोहलत चाहिए, और उसने अपनी दोनों बहिनों के, गायब होने की सारी बातें, महाराज पवन सिंध को, बता दी, लेकिन नौजवान हमारे, जासूसों ने पता, लगाया है कि, वह प्रेद जादू गभी है, ये नौजवान अवश्य ही, हमारी बेटी का, पता लगा लेगा, तुम्हारे पास कोई, साधन भी तो, नहीं है, उसकी फिक्र, आप ना करें, साधन अपने आप, बनते हैं महाराज, तुम ठीक कहते हो, बस मुझे थोड़ा सा, राह खर्च चाहिए, महामंत्री इस नौजवान को, पचास मोहरें, दे दी जाएं, तुरंत उससे, पचास मोहरें मिल गई, अब सुनो ला राज कुमारी को, साथ लेकर नहीं लोटे तो, तुम्हें सजा भूगतनी होगी, मुझे स्वीकार है, और वो राज दरबार से, बाहर आ गया, उस पेट से कैसे निप्टूंगा, वो आगे बढ़ता रहा, शाम होती तो, सो जाता, सुबर होती तो, फिर चल देता था, रास योगी अपनी अपनी साधना में लीन थे, एक योगी को अपनी कुटिया के सामने साधना करते देखकर, वो वहीं पास में बैक गया, जब इनकी साधना तूटेगी तब कुछ, दिन के विश्राम के लिए आगरा करूंगा, साथ दिनों बाद, उस योगी की तंद्रा अरे वत्स तुम यहां कब आये, यह आश्रम इतना स्वच कैसे हो गया, सुबह शाम में ही यहां की सफाय किया करता हूं, लेकिन तुम इन जंगलों में क्यों भटक रहे हो, मुनिव विब्दा मनुष्य को बहुत परेशान कर देती है, मैं अपनी बहनों के साथ साथ राज राजकुमारी फूल कुवर की, खोज में निकला हूं, सुना है राजकुमारी, लालभाटी के प्रेट की कैद में है, मुझे आशन का है की मेरी बहिने भी वही है, ओ, योगी ने एक शन को पलके मून कर ध्यान किया, फिर आखें खोल कर बोले, वत्स वा प्रेट तो बहुत ही निर्दय है, साथ ही बहुत बड़ा जादूगा है, तुम उससे कैसे निपट सकोगे? मुनिव, मैं तो आपकी शर्नागत हूं, आप ही मेरे रक्षक हैं, मैं तुम्हें उस जादूगा पर विजय, पाने का उपाय तो बता सकता हूं? बताए मुनिव, अगर तुम महाका महाकाल से तीन चीजें प्राप्त कर लो। महाकाल कहां रहता है और वह तीन चीजें कौन सी हैं? महाकाल पानी के अंदर एक महल में रहता है, उसके हाथ में एक हीरे की अंबूठी है, कमर में तलवार और एक भूगोल, उसे भूगोल में दुनिया के नक्षे के साथ लोग अच्छा लेकिन मैं महाकाल तक कैसे पहुच सकूँगा इसका सब प्रबंध हो जाएगा और फिर योगी ने मदन चंद को एक पत्थर का टुकड़ा देते हुए कहा इस पत्थर का ये गुन है कि तुम्हें पानी के प्रभाव से बचाएगा तुम इसे मुह में रखकर पानी में सुगमता से तैर सकते हो आपने कहा कि वह पानी के अंदर महल में रहता है उसके लिए तुम्हें एक मंत जाप करना होगा मंत जाप के प्रभाव से जल सूख जाएगा तब तुम जल में प्रवेश कर सकते हो मदन चंद ने मंत जाप के लिए उस योगी से शिक्षा ली और फिर लाल घाटी की ओर प्रस्थान किया जाते समय योगी ने उसे एक हवाई घोडा भी देख दिया था मीनार के पास जो पानी का विशाल सरोबर है वही महाकाल का महल है वही मीनार है मीनार के पास ही उसने अपना घोडा उतार लिया अब मुझे वह पत्थर मुँ में रखकर छलांग लगा देनी चाहिए दूसरे ही क्षन कितनी सुन्दर मचलिया है तभी उसे वह महल दिखाए दिया वह कितना अनमोल महल है अब मुझे बाहर जाकर मंत जाप करना चाहिए वह बाहर आकर मंत जाप करने लगा तुरंट जल से बाहर महल नजर आने लगा कुछ देर बाद आधा महल नजर आने लगा और फिर देखते ही देखते सारा महल साफ नजर आने लगा अगले ही क्षन वह महल के सामने जा पहुँचा मुझे द्वार स्वयम खुल गया द्वार पर मेरा स्वागत करने वाले ये लोग कौन है? अवर्षय ही ये जादूई महल के जादूई राक्षस होंगे. अगला द्वार भी स्वयम ही खुल गया. ये दैत्याकार पहलवान कहीं मुझे कोई नुकसान तो नहीं पहुचाएंगे. उसके गद्दे पर बैठते ही मदन चंद ने भोजन किया. तभी वहां कुछ पहलवान और योध्धा आ गए और रूख बदल कर कुष्टी लड़ने लगे. उसके बाद अनेक सुन्दरिया आकर नृत्य करने लगी. नृत्य के बाद कोई भी नहीं रहा. सब गायब थे. तब वो अगले द्वार की और ब कर लो. नाग को हाथ लगते ही. वह निश्प्रान होकर नीचे गिर पड़ा. अहा. तब ही किवारों के तीछे से एक भयन कर आवाद सुनाई पड़ी. कौन हो तुम? मेरा नाम मदन चंद है. मैं पवानगर का निवासी हूँ. कहते ही मदन चंद ने किवार खोल दिया. किव जुकते ही परवता का दैत्य धम्व से जमीन पर गिर पड़ा. मदन चंद बेधरक अगले द्वार में प्रवेश कर गया. कहीं ये जीवत तो नहीं है. वह सास रोक कर एक-एक कदम बढ़ाते महाकाल के पास गया. यही है वह अनबूठी. मदन चंद ने निर्भय होकर महाक अब इसकी तलवार भी निकालनी है मुझे. अब उससे सिर्फ भूगोल लेना था. वह पास पहुंचा. आश्चार्य इसमें मनुश्य दिखाई दे रहे हैं. उसने वह भूगोल वहां से उठा लिया. वह तीनों चीजे लेकर तेजी से बाहर भागा. उसके बाहर आते ही च थमाका हुआ और तभी उसे योगी की आवाद सुनाई दी. वत्स तुम फोरन वहां से भागाओ. भयानकर जलवर्शा होने वाली है. वह अपने घोडे पर बैठकर वापस योगी की ओर चल दिया. अब मेरी बहिनों का पता लग जाएगा. और कालावन पहुंचकर उसने अ दोनों जोपड़ी के अंदर आकर बैठ गए. भूगोल मदन चंद की बहेने जहां हो उनका दृश्य दिखाओ. तुरंट भूगोल में धुआ उभरा और चित्र नजर आने लगा. प्रिये तुम आज उदास क्यों हो? आज मां की याद आ गई है. मेरा भाई भी ना जाने क ऐसा होगा. मैं अंतिम बार अमावस्या की रात को आउंगा अगर उस दिन तुम मेरी रानी नहीं बनी तो जबरन तुम्हें रानी बना लूंगा. देखा वात्स, तुम्हारी एक बहिन शादी करके सुखी है, दूसरी मुसीबत में है. हाँ महात्मन, मैं आज रात ही लाल धाती के लिए प्रस्थान करूंगा. समय अच्छा है, तुम निर्भय होकर लाल धाती में कूट जाना, जब तक ये तलवार और अंगूठी तुम्हारे पास है, वह प्रेत तुम्हें परास्त नहीं कर सकेगा. इस भूगोल के माध्यम से मैं बराबर तुम पर नजर जी, जब भी तुम पर विब्दा आएगी मैं तुम्हारा साथ दूंदा. अगले दिन सुबह वह हवाई घोडा लेकर लाल धाती के लिए चल दिया, बहुत लंबी उरान के बाद, ये रही लाल धाती, पहार के चारों और गोला का राग की लप्ते उठ रही है, उसने अप अदन चंद, मेरा रास्ता छोड़ दो, वरना बे मौत, मारे जाओगे. तभी एक जटकी से, दोनों और से उन, पहरेदारों ने उस पर हमला कर दिया, मार दो, दोनों ने पूरी ताकत से, भाले आगे बढ़ाए, आ, मार दया, मुझे चले थे, मारने, अगले द्वार पर पहुँचते ही, उफा, ले दुष्ट, अब मुझे आगे, बढ़ना चाहिए, उसने एक, दर्वाजी पर लात मारी, ओ, शायद मेरी, बहिन बिमला भी, इन्ही में होगी, उसने सभी दर्वाजों में, जांक जांक कर देखा, लेकिन बिमला कहीं, दिखाए नहीं दी, बिम रखते ही, दर्वाजा खुल गया, बिमला को पहचानते ही, उसने दर्वाजा अंदर से बंद कर लिया और बिमला के पास आकर बोला, बिमला बहिन, बिमला चौक कर उट बैठी थी और फटी फटी आँखों से देखने लगी, अरे मदन भाईया, तुम यहां, हाँ बहिन, म तुम लोगों के गम में चल बसी, कमला दीदी का भी पता अभी तक नहीं चल सका, कमला दीदी जल महल में है, उन्होंने एक जादूगा से शादी कर ली है, लेकिन, लेकिन क्या, वह लोग भी इस लाल घाटी के प्रेट के जाल में है, कमला दीदी के पती इस प्रेट से हार गए है तभी से उन्हें इस कमीने ने कैद कर रखा है यह इतनी लड़किया कहां से लाई गई है पता नहीं तुम वियर थी अपनी जान गवाने यहां आ गए लेकिन अंदर आने से किसी ने रोका नहीं तुम्हें दो पहले दारों को मार कर अंदर आया हूं अच्छा दूसरे ही क्षन उसका चहरा उदास हो गया तू उदास क्यों हो गई बिमला बहन शाम को आते ही वह प्रेथ तुम्हारी हत्या कर देगा मैं उसे मार दूंगा वह इस तरह नहीं मरेगा फिर किस तरह मरेगा सुना है उसकी जान किसी कभूतरी के पेट में है वह कभूतरी कहा है ये बात वह किसी को बताता नहीं है, मुझसे शादी करना चाहता है, आज अगर इंकार किया तो वह जबरन मुझे अपनी बीवी बना लेगा, ओ तुम एक काम करना, इस बार जब वह आये तो कहना की उसकी जान किस कबूतरी में है, अगर वह बता दे तो मैं तुम से शादी कर ये कहना, अच्छा ठीक है, और मदंग चंद, शाम होते ही उसी, बिस्तर के नीचे छिप गया, अब देखूंगा उस प्रेत के बच्चे को, शाम होने के बाद, कहो मेरी मलिका, मैं तुम से शादी कर सकती हूँ, लेकिन अगर तुम्हें कुछ हो गया तो मैं कैसे जीवन ब अंगी रहती है, नीचे भयंकर, अजगर रहता है, सच्छी, तुम्हारी कसम, हम पूर्निमा की रात को शादी करेंगे, ठीक है, प्रेत जाने के बाद, बाहर आ जाओ भाईया, गीदर की मौत आही गई, उस रात उसने, उस कमरे का पता लगाया, जिसमें वल कबूतरी थी, तो यहां कमरा है, मुझे अभी इस कबूतरी को हासिल कर लेना चाहिए, उफ, ले कमीने, तभी अजगर, धणाम की आवाज के, साथ ही क्राक्षस, बनकर बाहर की ओर, उल गया, पिंचरा हाथ में लेकर, मदन चन जैसे ही, बाहर आया वह, प्रेत गरजता हुआ, आधम का, इसे उठा लो, और बिमला ने, उस कबूतरी की गरदन, धर से अलग, कर दी, आह मर गया, आधमे एक्षन, भयंकर गरजना के साथ, महल आकाश की ओर, उर्ता चला गया, ओ, लाल घाटी का, प्रेत खत्म हो गया, चारों और पहारों की, आग भी शान हो गई, भाईया, दीद तुम लोगों में से, पवनगर की, फुल कुवर कौन है, मैं हूँ, और फिर उसने, रेश्मी साडियों से एक, लंबी रसी बनाए, और, हर लड़की ने, एक दूसरे का हाथ पैर, पकर लिया, फिर हवाई घोडे पर, बैठी बिमला ने वह रसी, गोडे की, गरदन से बां पाते बता दी, रास्ते में मदन चंद ने, गोडा योगी को, वापस कर दिया, तब योगी ने उन्हें, अपनी योग माया से, एक वुलन खतोला, तैयार करके दिया, सभी उसमें बैठ कर, पवन गड़ आ गए, राजा पवन सिंग, अपनी बेटी को पाकर, खुश हो गए और मदन चंद से फूल कुवर की, शादी हो गई, मदन चंद अपनी बहनों और बहनोई के साथ पवन गड़ में ही रहने लगा, उसकी जिंदगी में सुख ही सुख था, समाप्त